हेलो स्ट्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज हम लोग लास्ट जो लेक्चर था पोल मॉंटेट सब इस्टेशन उसी का हम लोग थोड़ा सा और एक्स्टेंशन पढ़ेंगे और क्या क्या चीज़ उसमें था तो लास्ट वीडियो आप लोग अगर नहीं देखा हो तो देख लि और उसी का हमने इलेक्टिकल कनेक्शन यहां पर दिखाया तो वहां पर बहुत सिंप्लिफाई फॉर्म में था तो यहां पर थोड़ा सा और हम एक्वीप्मेंट दिखा रहे हैं सेम 11 कवी टू 400 वोल्ट सब इस्टेशन वहां पर भी बात किया था और यहां पर भी हम सेम 11 क का सिंगल लाइन डियाग्राम और उसमें जो हम लोग एक्वीप्मेंट दिखाया था यहां पर थोड़ा सा और ज्यादा इलिक्टिकल एक्वीप्मेंट दिखा रहा है यह डिग्राम समझते हैं क्या क्या चीज़ है इसके अंदर भी तो हमने सेम सबसे पहले तो उपर में इलेवन के वीपास of the एक यह ओफर ओदी मेखका और सो और यह फासे हमगे विन और सबसे पहले आईसुलेटर का मने भेज़ाइर क्या होता है यह एक आपरेटिंग क्वीप्म होता है त्योंस कूँ हम लोग हैंडिल के मदिया से तरसे हम लोग वन होब कराते हैं और यहां पर जो आईसोलेटर सुच लगा हुआ है यह डवल ब्रेक यह दोनों तरफ से यह क्या होगा अब ब्रेकिंग का काम करेगा और हमारा यह मेंटेनिस परपस के लिए हम लोग इसको ऑपरेट कराते हैं तो हमने सबसे पहले आईसोलेटर लगा है और उसके ब कंस्ट्रक्शन क्या है किस परपस के लिए उस करते हैं यह सारी बात हमने डिटेल में एक वीडियो के अंदर बनाया हुआ है तो आप उसको जाकर एक बर जरूर देखिएगा से करेंट ट्रांसफर्मर और पोटेंशल ट्रांसफर्मर तो यहां से हम लोग करेंट को करेंट क उसको मेजर करना हो या करेंट कितना फ्लो करना हो तो यह दोनों कम लोग सीटी और पीटी के सारा से लेकर इस पैनल के अंदर दे दिया और यहां पर हमको 11 के वीकिलाइन की वोल्टेज और करेंट मालुम हो जाएगा या अगर हमारे पास सर्कुट बिरेकर लगा है तो सर् करन्ट ट्रांसफर हमारा रीले के लिए ऑपरेट करेगा और उसके सारा से फिर सर्कुट बिरेकर हमारा ऑपरेट करेगा यहां पर पीटी की रेटिंग भी हमने दे दिया है 11 के वी से 0.11 के वी यानी यह 110 वोल्ट के अंदर 11,000 वोल्ट के अंदर स्टेप डॉन करेगा और को हमारा मेटरिंग में शो करेगा और वहां से हम वोल्टेज को एक्चल वोल्टेज 11 के वी में कितना है उसको हम मेजर कर पाएंगे और यह हमारा सर्कुट बिरेकर लगावा है और कौन सा सर्कुट बिरेकर है ओयल सर्कुट बिरेकर यहां पर ओयल कियावा होगा और हमारा और कोईंच करने के लिए और को भजाने के लिए हम लोग oil का यूज करें और यह हमारा high-tention circuit breaker कहलाएगा क्योंकि 11 kv पर हमारा work कर रहा है और नीस को low-tention circuit breaker करें क्योंकि हमारा transformer के secondi side लगावा है यहाँ पर voltage को हम ने step down कर दिया है यह आपका बीच में आपका blue color से हमने transformer देखा है है और यह step down transformer का symbol बनाया है जहां पर primary side हमारे 11 kv line आ रही है और हमारे पास voltage को step down हम कितना में कर दे रहे हैं 0.415 kv बोल सकते हैं यह 415 volt आपका ACI बोल सकते हैं यानि हमारे 11 के वी को 400 वोल्स या 415 वोल्स के अंदर हम लोग convert कर दे रहें और step down के अंदर हमको 415 वोल्ट या हमारे पास 230 वोल्स हमको मिल जाएगा अगर 3 phase ले रहे हैं तो हमारा 415 वोल्स और single phase लेना चाहरे हैं और इस capacitor bank के सारा से हम क्या करते हैं power factor के improvement का काम करते हैं आपको मालूम होगा यदि system में power factor low होगा तो यह system के लिए harmful समझा जाता है और इसका बहुत सार हमको disadvantage मिलता है low power factor के इसलिए हमारा receiving इंट पर या load site पर हम लोग क्या करते हैं power factor improvement का का काम करते हैं और इसी power factor को improve कराने के लिए हम लोग capacitor bank को use करते हैं तो हमने capacitor bank लगा दिया है load site पर receiving site पर जिसके बाद ही हम से हम लोग power factor को improve कर रहे हैं अगेन एक दूसरा हमारे पास circuit breaker low tension circuit breaker जो हमारा 400 वोल्ट पर काम करेगा जाए 415 वोल्ट पर और यह load site पर receiving site पर लगा होगा ठीक है और यहाँ पर हमने CT current transfer में देखा है आपको मालूम होगा कि जहाँ पर भी हमारा circuit breaker लगा होगा वहाँ पर हमारा relay लगा होगा यानि relay के सहरा से relay की सहरता से हम क्या करते हैं relay की सहरता से हमारा circuit breaker operate होता है और relay हमारा चुंके low rating equipment है इसलिए हमारा current transformer लगाते हैं और current transformer की सहरता से हमारा relay operate करता है यानि आप कह सकते हैं कि जहाँ पर हमारा current transformer है या आप कह सकते हैं जहाँ पर हमारा circuit breaker है वहाँ पर relay लगा होगा और जहाँ पर relay है वहाँ पर current transformer लगा होगा और हम लोग जो circuit breaker है इसके दोनों साइड हम लोग यहाँ पर चुके circuit हमारा complicated हो जागा इसलिए हमने एक ही जगा आपका isolator देखा है लेकिन generally हमारा practically भोलेंगे तो हमारा circuit breaker के दोनों साइड हम लोग isolator लगाते हैं और यह हम लोग isolator लगाते हैं maintenance work करने के लिए हम लोग isolator को switch को operate कराएंगे और circuit को open करेंगे और हम लोग maintenance का काम कर सकते हैं तो हमारा जहां पर भी circuit breaker है उसके दोनों साइड हम लोग isolator लगाते हैं और यहाँ पर देखिए अब हमको लोट साइड हमको मिल गया है 450 वोल्ट के पास हम लोग देखेंगे तो अब हम लोग क्या देखाएं में नंबर आफ लोड देखाएं में और किता सारा लोड देखा है हमने पहला दूसरा तीसरा चौथा पांच लोड देखाएं आप बोल सकते हैं पांच street गली के अंदर हम को हमारा एकुल वोल्टेज फॉर फिफ्टिन वोल्ट फॉर फिफ्टिन वोल्ट सब को मिल जा रहा है लेकिन हमारे पास current rating अलग अलग और यह किस पर डिपेंट कर रहा है लोड पर जितना लोड लेगा उसी इसाब से यहां पर current उसके cross load के cross जाएगा तो पहला जो हमारा street है वहां पर हमारा एंडेड एंपेर जा रहा है दूसरा गरली के पास सौ एंपेर तीसरा चार्स एंपेर पचास एंपेर और फिर पचास एंपेर और इसका मतलब आप इसी तरह और भी connect कर सकते हैं लेकिन आपको देखना होगा कि आपके transformer की rating कितना है तो यहां पर transformer की rating हमन हमारे पास distribution transformer की current rating क्या है तो आप यहां से निकाल सकते हैं फॉर्मूला से आप निकाल दीगा आई इक वोल्टू क्या हो जागा पी भाई रूट थरी वी एल कॉस फाई तो आप यहां पर वैलू सब्टी चूट की जगा तो आपकी वैलू आपको current की वैलू मिल जागी अगर हम एक्जाम्पल के लिए यहां पर लेते हैं हमारे पास power कितना दिया वहाँ 500 के वी दिया आपका वोल्टेज कीतना है secondary side तो आपका 450 वोल्ट से या 400 वोल्ट भी ले सकते हैं क्योंकि distribution जो वोल्टेज होता है कहीं पर आप देखिएगा 400 वोल्ट वोल्ट या 440 वोल्ट भी बोला जाता है तो distribution इस साइड या transformer के secondary side जहां पर लोड लगा होता है वहां पर 14 वी या 440 वी उसमें कोई दिकत नहीं है तो आपका वोल्टेज की रेटिंग होगे आप क्या रख देंगे और रूट 3 की वायलू रख दिजेगा और कॉस पाई आपने एक्जांपल के लिए लिए हमारा 0.9 पावर फैक्टर की वायलू तो यहां पर calculate की जगा तो हमारा transformer का current rating उसी का अनुसार हमने यहां पर लोड लगाया वाजी दिए रेटिंग से ज़्यादा लोड लगा देजेगा तो फिर हमारा transformer के अंदर overheating होने लेगा तो यह आपका electrical connection देखाया गया है जहां पर different equipment हमारा पूल मॉंटेट सब इस्टेशन में लगा होता है यह ज पर हम लोग lightning आरेस्टर लगाए हुए हैं यानि हमारा 11 kv की line को protect करने के लिए transformer का हम लोग protect करने के लिए क्या करते हैं lightning आरेस्टर लगाते हैं यानि अगर कोई बिजली हमारे पास lightning effect होगा तो वो इसको arrest करेगा और इसको क्या कर देगा ground कर देगा यानि यह इसके पात को lightning के पात को divert कर देता है ground के अंदर भेज देता और आपका transformer को protect कर देता है तो यह आपका electrical connection of 11 kv to 400 volt सबस्टेशन का represent किया गया देखाए गया आपको हम उमीद करते हैं कि आपको यह समझ में आया होगा अगर हमारे इस चैनल पर ना है तो इसको subscribe कीजिए, video को like कीजिए और अपने friend को share कीजिए thank you